दोस्तों, बाइक तो हर कोई लेना चाहता है, पर जब लेनी होती है तो समझ नहीं आता है एबीएस बाइक ले, नॉन एबीएस बाइक ले, सिंगल चैनल एबीएस या dual चैनल एबीएस, और किस कंडीशन में कौन सी बाइक ठीक होती है, इन सभी सवालों के और कुछ अन्य सवालों के भी जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आप शुरू से अंत तक पूरा वीडियो देखिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। फिर भी कोई डाउट हो तो चैट सेक्शन में पूछना मत भूलना और प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। नॉन एबीएस बाइक के जैसे ब्रेक लगाते हैं व्हील लॉक हो जाते हैं, बाइकर बाइक को स्टीयर नहीं कर सकता, बाइक फिसलने लगती है, बाइकर का बाइक से कंट्रोल खत्म हो जाता है और फिसलने की वजह से ब्रेकिंग डिस्टेंस भी बढ़ जाता है। अब आते हैं एबीएस पर। एबीएस मतलब एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम, यानी नाम से पता चलता है कि ऐसा ब्रेक सिस्टम है जैसे ही ब्रेक लगाते हैं स्पीड सेंसर ECU को इन्फॉर्म करते हैं और एबीएस ब्रेक प्रेशर को रिलीज करते रहते हैं। यह एक्टिविटी एक सेकंड में कई बार होती है। इससे भी लॉक होने की बजाय बहुत ही हल्का सा घुमा फिर रुका, बहुत ही हल्का सा घुमा फिर रुका और इस प्रोसेस के साथ में रुक जाते हैं। एबीएस बाइक जैसे स्टार्ट करते हैं, मीटर में एबीएस लाइट ऑन हो जाती है और जैसे ही बाइक आठ-दस किलोमीटर की स्पीड पकड़ती है एबीएस लाइट ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है। और कार में जैसे ही कार स्टार्ट करते हैं एबीएस लाइट ऑन हो जाती है और कुछ सेकंड में एबीएस लाइट अपने आप ऑफ हो जाती है। यदि बाइक में या कार में एबीएस लाइट अपने आप ऑफ नहीं हो तो इसका मतलब एबीएस सिस्टम में कुछ गड़बड़ है। ऐसे में मैकेनिक को गाड़ी दिखाना चाहिए। यदि बाइक के आगे के चक्के में एबीएस है तो उसे सिंगल चैनल एबीएस कहते हैं और दोनों चक्कों में एबीएस है तो उसे dual चैनल एबीएस कहते हैं। यदि सिंगल चैनल एबीएस है तो आगे का व्हील लॉक नहीं होगा और बाइकर अपनी इच्छा के मुताबिक बाइक को स्टीयर भी कर सकता है। पर अक्सर पैनिक सिचुएशन में बाइकर दोनों ब्रेक लगा देते हैं। ऐसी स्थिति में पीछे का व्हील लॉक हो जाता है और लॉक होने की वजह से स्किड भी हो जाता है। ऐसी स्थिति में सिंगल चैनल एबीएस की बजाय dual चैनल एबीएस बाइक है तो बाइक स्किड नहीं होगी और ब्रेकिंग डिस्टेंस भी कम हो जाएगा। फिर भी 250 सीसी से कम पावर का इंजन है तो सिंगल चैनल एबीएस भी बहुत अच्छा काम करता है और नॉन एबीएस बाइक से तो सिंगल चैनल एबीएस बाइक बहुत अच्छी है ही। यदि ब्रेकिंग डिस्टेंस की बात करें तो सबसे ज़्यादा ब्रेकिंग डिस्टेंस होता है नॉन एबीएस बाइक में, उससे कम ब्रेकिंग डिस्टेंस होता है सिंगल चैनल एबीएस बाइक में और उससे भी कम ब्रेकिंग डिस्टेंस होता है dual चैनल एबीएस बाइक में। मतलब साफ हुआ कि तीनों बाइक समान स्पीड से चल रही है और तीनों के समान प्रेशर से ब्रेक लगाया जाए तो सबसे पहले जो बाइक रुकेगी वो होगी dual चैनल एबीएस बाइक। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि एबीएस के सिर्फ फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, एक नुकसान भी हैं। यदि रास्ता कच्चा हो, रास्ता धूल मिट्टी वाला हो तो एबीएस की वजह से ब्रेकिंग डिस्टेंस बढ़ जाते हैं, व्हील अपने आगे मिट्टी खोदने लग जाते हैं। ये एबीएस का एक ड्रॉबैक है, तो इसका सॉल्यूशन भी है। कुछ बाइक में एबीएस एक्टिवेट और डीएक्टिवेट करने के फंक्शन हैं। यदि रास्ता कच्चा है तो एबीएस डीएक्टिवेट कर दो, यदि रास्ता पक्का है तो एबीएस एक्टिवेट कर दो। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं तो डिसलाइक, और चैट सेक्शन में बता भी देना कि डिसलाइक क्यों किया है ताकि मैं अपने अगले वीडियो में सुधार कर सकूं। और प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना ताकि मेरा मनोबल बना रहे और मैं आपके लिए पहले से और अच्छे वीडियो बनाता रहूं।